कोरोना काल में जिस्मफ़रोशी का धंधा देखने को मिला है। कानपुर पुलिस ने सेक्स रैकेट का खुलासा किया है। नौ कॉल गर्ल सहित 20 लोग गिरफ्तार किए गए हैं। कानपुर में ऑनलाइन चलाया जा रहा था सेक्स रैकेट। पिछले हफ्ते मथुरा में भी सेक्स रैकेट का खुलासा किया गया। दो युवकों और एक युवती को पुलिस ने गिरफ्तार किया था। और ये जो खबर हम आपको बता रहे हैं ये पिछले हफ्ते देखने को मिला था। लगातार ये मामले देखने को मिल रहे हैं उत्तर प्रदेश में, किस तरीके से सेक्स रैकेट का खुलासा पुलिस की तरफ से, पुलिस की टीम की तरफ से किया जा रहा है। आज मेरठ में जिस तरीके से एक रैकेट का खुलासा हुआ, वहीं कुछ दिनों पहले, कुछ हफ्ते पहले की बात हम आपको बता रहे हैं कि किस तरीके से और भी सेक्स रैकेट का खुलासा पुलिस ने किया था। मनवर हमारे सहयोगी मेरठ से हमारे साथ जुड़ चुके हैं और गिरीश हमारे सहयोगी नोएडा से हमारे साथ जुड़ चुके हैं। मनवर, पहले आपके पास आती हूं। यहां पर जिस सेक्स रैकेट का खुलासा किया, एक महिला की भी गिरफ्तारी हुई है जो इसका संचालन करती थी। फिलहाल पुलिस जो है वो जुटी हुई है अन्य लोगों की तलाश में। इस महिला से क्या कुछ जानकारी मिल पाई है?
देखिए, ये जो महिला हाथ में आई है, बताया जाता है कि ये महिला जो लड़कियां थी, युवतियां थी, उनको सप्लाई करने में इसका अहम रोल है। बंगाल के लड़कियों को लाया जाता था, वेस्ट बंगाल से, कोलकाता से, बिहार से और आसाम से। तीन जगहों से अब तक जो खुलासा हुआ है कि तीन जगहों से लड़कियों को लाकर दिल्ली में बेचा जाता था और ऑन डिमांड लड़कियां दिल्ली से मेरठ लाई गई, ये महिला उनको खरीद कर लाई और यहाँ पर तीन हजार पैंतीस सौ रुपए में महिलाओं को जो लड़कियां बरामद, जो लड़कियां बताई जा रही हैं, उनको ऑनलाइन उनकी बिक्री की जाती थी। एंटी ह्यूमन ट्रैफिकिंग के अलावा जो एक रेस्क्यू ऑपरेशन, रेस्क्यू नाम की एक एनजीओ है, उनको इस बात की सूचना मिली, उन्होंने बाकायदा जाल बिछाया और खुद ग्राहक बनकर इस महिला से बार्गेनिंग की। इस महिला ने तीन चार जगह जो मिलने की जगहें थी वो बदली, लेकिन बाद में जो एनजीओ थी उसको सफलता मिली और महिला को गिरफ्तार कराया गया। महिला के पास से सैकड़ों लड़कियों के फोटो, मोबाइल नंबर और वो मोबाइल नंबर भी मिले हैं जो पहले मेरठ के रेड लाइट एरिया में महिलाएं रहा करती थी, जिस्मफ़रोशी का जो धंधा था वो क्या करती थी। लेकिन हाई कोर्ट के आदेशों के बाद यहां से जो रेड लाइट एरिया था वो बंद कर दिया गया है। उसके बाद से ही मेरठ के पॉश इलाकों में जगह जगह छोटे छोटे जो सेक्स रैकेट थे वो चलते रहे। पुलिस ने खुलासे भी किए, लेकिन बड़े स्तर पर इस तरह के रैकेट सामने आ रहे हैं। अब इस महिला के पकड़े जाने से साफ है कि हो ना हो कि बड़े स्तर पर बाहर से भी लड़कियां आती हैं और बाहर भी ले जाई जाती हैं, यानी कि सैकड़ों लड़कियां हैं। अब इस महिला से पूछताछ की जा रही है कि कहीं ये जो गैंग है ये बड़ा तो नहीं, चूंकि एक महिला के बस में नहीं है कि वो दूसरे राज्य से या दूसरे देश में लड़कियों को ले ले और सप्लाई कर दे।
अब इस महिला से पूछताछ की जा रही है, एंटी ह्यूमन ट्रैफिकिंग पुलिस से पूछताछ कर रही है। इसके अलावा जो एनजीओ के लोग हैं उन्होंने बताया है कि तीन राज्यों से अब तक इनके पास जो जानकारी है वो है कि महिलाओं को या लड़कियों को, युवतियों को ये लोग लेकर आए, लेकर आए हैं और उनको दिल्ली या मेरठ में बेचा गया है। फिलहाल पुलिस इससे पूछताछ कर रही है। अब उसके बाद ये खुलासा होगा कि आखिर ये गैंग कितना बड़ा है जो इस काम को करता है और ये जो महिला,
लड़कियों को दिल्ली और मेरठ में बेचा गया है, आप बता रहे हैं मनवर। गिरीश हमारे सहयोगी हमारे साथ बने हुए हैं। गिरीश, जानकारी ये मिल रही है कि जिस सेक्स रैकेट का खुलासा पुलिस ने किया है, मेरठ से एक महिला की गिरफ्तारी भी हुई है जो संचालन करती थी, लड़कियों को दिल्ली और मेरठ में बेचा भी गया है।
निश्चित तौर पर जिस तरह से अगर आप बात करें पिछले एक से डेढ़ महीने की, तो लगातार इस तरह के मामले सामने आए हैं। नोएडा पुलिस द्वारा भी कई इस तरह के जो खुलासे किए गए हैं, जो सेक्स रैकेट चल रहे हैं और ऑनलाइन माध्यम से लोगों को बुलाया जाता है। तो अब नोएडा पुलिस भी इस पूरे जो इनपुट मिले हैं मेरठ पुलिस की तरफ से उस पर काम कर रही है।
मनवर हमारे साथ जुड़े हुए हैं। मनवर, ये जो महिला गिरफ्तार हुई है, जो और अन्य लोगों की तलाश की जा रही है, इसने कहीं आ, कुछ ऐसा बताया है और कितने लोग इस रैकेट में शामिल थे, उनके तार कहां से जुड़े हो सकते हैं? क्योंकि नोएडा पुलिस को भी ये इनपुट्स मेरठ पुलिस की तरफ से दिए गए हैं कि शायद वहां भी इस रैकेट को चलाने वाले लोग जो है वो सक्रिय हो सकते हैं।
देखिए, जो ये महिला है ये मेरठ के नौचंदी थाना क्षेत्र के शास्त्री नगर नई सड़क से गिरफ्तार की गई है, जो कि पौश इलाका है और इस इलाके में पहले भी ब्यूटी पार्लर के नाम पर सेक्स रैकेट पकड़े गए हैं। तो काफी पौश इलाका है। इस जब ये पकड़े गए थे तो एक लिस्ट बरामद हुई थी जिसमें बड़े नाम शामिल थे, लेकिन उस बात का आज तक खुलासा नहीं हुआ है। कई हत्याएं भी इस चक्कर में हुई हैं। बताया जाता है कि जो महिला दिल्ली से युवतियों को लेकर मेरठ आती थी तो मेरठ के रास्ते में जो नोएडा, गाजियाबाद, ये जो जिले पड़ते हैं, इनमें भी जाहिर तौर पर इनकी पैठ है और हो ना हो पुलिस फिलहाल जांच कर रही है। हालांकि पुलिस ने खुलासा नहीं किया है कि आखिर इसके जानकार कौन है, लेकिन पुलिस जांच कर रही है। हो सकता है इसमें कोई बड़ी मछली भी हो जो इस रैकेट को चला रही हो, क्योंकि इस वक्त देखा ही जा रहा है मेरठ के अंदर हुक्का बार से लेकर तमाम तरह के जो गलत काम हो रहे हैं उनमें सफेद पोस्ट लोगों के हाथ सामने आते हैं, क्योंकि इस तरीके के काम को करने के लिए एक बिहार की महिला, जो कि बिहार का काफी पिछड़ा हुआ राज्य माना जाता है, वहां की महिला इस तरीके के काम को नहीं कर सकती है। हो ना हो इसका कोई आला कमान है, इसका सरगना है कोई जो इसको संचालित कराता है। फिलहाल एंटी ह्यूमन ट्रैफिकिंग और जो संस्था है, एनजीओ है, उन्होंने इस महिला को जरूर पकड़वाया, क्योंकि ये डील करती थी, लेकिन डील किसके माध्यम से होती थी, डील करने इसके ऊपर कौन है, उन तमाम चीजों की जांच की जा रही है।
चलिए, इस महिला से काफी जानकारी मनवर कह सकते हैं कि पुलिस को मिलेगी और आ, कड़ी से कड़ी जब जुड़ेगी तो हो सकता है कि बड़ी मछलियां भी पुलिस के हत्थे चढ़ जाए।
पूरे पश्चिमी उत्तर प्रदेश।
बहुत बहुत शुक्रिया मनवर और गिरीश, आप दोनों का तमाम जानकारी देने के लिए।